मैं यतिवर्य कुमार विजय आप सभी दर्शकों का दैनिक यति राशिफल चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं आपको इस वीडियो में दिनांक 5 और 6 जून की मध्य रात्रि होने वाले चंद्र ग्रहण के बारे में जानकारी दूंगा कि चंद्र ग्रहण कब कितने बजे शुरू होगा, कितने बजे मोक्ष होगा, चंद्रमा किस राशि में होगा और किस नक्षत्र में यह चंद्र ग्रहण लगेगा, पूरा पंचांग और कहाँ कहाँ दिखाई देगा आदि संपूर्ण बारीक से बारीक और छोटी से छोटी जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले हम 5 जून का पंचांग देखते हैं कि कैसा रहेगा। दिनांक 5 जून 2020 शुक्रवार का दिन, ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि मध्य रात्रि बारह बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगी। फिर आषाढ़ मास कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि शुरू होगी। अनुराधा नक्षत्र शाम चार बजकर चौवालीस मिनट तक रहेगा। फिर गंडमूल संज्ञक ज्येष्ठा नक्षत्र शुरू होगा। सिद्ध योग रात आठ बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। फिर साध्य योग शुरू होगा। विष्टि यानी कि भद्रा दोपहर एक बजकर छप्पन मिनट तक रहेगी और फिर बाहुकरण शुरू होगा। चंद्रमा दिन रात वृश्चिक राशि में गोचर करता रहेगा। यह था पंचांग ग्रहण के दिन 5 और 6 जून की मध्य का। और अब आगे देखेंगे कि चंद्र ग्रहण का समय कितने बजे से कितने बजे तक होगा, इसका क्या असर है क्या नहीं है, यह सब जानकारी देखेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा अनुरोध करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सबसे पहले सब्सक्राइब करें और फिर घंटी के बटन को भी दबाएं, ताकि जैसे ही मेरा कोई नया वीडियो पोस्ट होता है आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसको सबसे पहले देख सकें। इसके अलावा मैंने जून महीने का सभी 12 राशियों का आ, मासिक राशिफल भी पोस्ट किया है, आप मेरे चैनल पर वह भी देख सकते हैं। और अगर आपको मेरे से कोई बातचीत करना है तो आप नीचे स्क्रीन पर मेरा नंबर देख रहे हैं, आप इस नंबर पर nine four six two five seven five two nine one इस नंबर पर रविवार के दिन केवल दिन में 10 बजे से 11 बजे तक बातचीत कर सकते हैं। फिलहाल मैंने एक सवाल का जवाब देने की जो व्यवस्था व्हाट्सएप पर थी वह कुछ समय के लिए रोक दी है। जल्दी ही समय मिलने पर मैं इसको वापस शुरू करूंगा। अब देखते हैं कि चंद्र ग्रहण का समय क्या होगा, इसका क्या अर्थ है इस चंद्र ग्रहण का, यह कैसा चंद्र ग्रहण है और इसका क्या असर होने वाला है। तो चंद्र ग्रहण रात 5 जून को ग्यारह बजकर सोलह मिनट पर शुरू होगा और ग्रहण का जो मध्यकाल है वह छः जून की सुबह यानी कि रात को बारह बजे के बाद में छः जून लग जाएगा, तो बारह बजकर पचपन मिनट पर यह मध्यकाल होगा और चंद्र ग्रहण का पूरा मोक्ष रात्रि मध्य रात्रि दो बजकर चौंतीस मिनट पर होगा। लेकिन यह चंद्र ग्रहण नहीं माना जाएगा, क्योंकि इस चंद्र ग्रहण में चंद्रमा का कोई भी हिस्सा हमें कटा हुआ या कम नहीं दिखाई देगा। चंद्रमा अपने पूर्ण आकार में ही हमें दिखाई देंगे। इसका कारण यह है कि यह चंद्र ग्रहण नहीं बल्कि उपछाया चंद्रग्रहण होगा। इसका मतलब यह हुआ कि चंद्रमा पृथ्वी की छाया में से गुजरेगा, इसलिए यह थोड़ा धुंधला जैसा दिखाई देगा, लेकिन चंद्रमा पर पृथ्वी की छाया किसी भी कोने पर स्पष्ट नहीं पड़ेगी। जब चंद्रमा पर सीधी छाया नहीं हो और चंद्रमा केवल पृथ्वी की छाया में से गुजरेगा तो इस प्रकार के ग्रहण को मांद चंद्र ग्रहण कहते हैं। यह चंद्र ग्रहण उत्तरी अमेरिका, ग्रीनलैंड, दक्षिण अमेरिका का पश्चिमी भाग, रशिया का पूर्वोत्तर भाग को छोड़कर बाकी पूरे संसार में या विश्व में दिखाई देगा। इस मांद्य चंद्र ग्रहण का भारत में कोई धार्मिक महत्व नहीं होगा, इसलिए इसका सूतक आदि भी नहीं लगेगा। इसी प्रकार का ग्रहण इसी साल में 10 जनवरी को भी लगा था और उस ग्रहण के समय में भी सूतक नहीं लगा था और इस ग्रहण के समय भी सूतक नहीं लगेगा। हालांकि काफ़ी लोग ग्रहण के 10 घंटे पहले तक सूतक मानते हैं और पूर्ण रूप से ग्रहण में लगने वाले सूतक की तरह ही नियमों का पालन भी करते हैं। सूतक में खाना नहीं खाते, सोते नहीं हैं और टीवी आदि नहीं देखते, मोबाइल आदि में भी कोई मनोरंजन की गतिविधि नहीं करते, पूजा पाठ आदि भी नहीं करते, मंदिर भी बंद रखते हैं। ग्रहण के बाद दान पुण्य करते हैं, लेकिन इस ग्रहण में ऐसी कोई बाध्यता नहीं है। बस छोटे बच्चे, बड़ी उम्र के बुजुर्ग लोग और गर्भवती महिलाएं खाली विशेष थोड़ा सा ध्यान रखेगी तो ठीक रहेगा। वैसे भी इस ग्रहण का असर किसी राशि विशेष पर नहीं पड़ेगा, न ही किसी राशि विशेष को कोई बहुत ज़्यादा लाभ होगा, न ही किसी को कोई हानि होगी। लेकिन फिर भी राशि के अनुसार अगर देखेंगे तो मेष राशि, मिथुन राशि, सिंह राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि और कुंभ राशि वालों के लिए यह सब नज़ारा देखने से अगर बचेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
इस ग्रहण के ठीक पंद्रह दिन बाद 21 जून को खंडग्रास सूर्य ग्रहण भी होगा, जिसका असर जनमानस पर, बाजार पर, राजनीति पर, मौसम पर, खास करके जनजीवन पर विशेष प्रभावी होगा। और मैं आपको अगले वीडियो में सूर्य ग्रहण के बारे में पूरा विश्लेषण करके पोस्ट करूंगा। आप मेरा यह सूर्य ग्रहण का वीडियो अवश्य देखें, उसमें मैं ग्रहण से संबंधित बहुत सी बातें आपको जानकारी में दूंगा और किस राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा यह सब बातें मैं आपको उस वीडियो में बताऊंगा। अगले वीडियो में सूर्य ग्रहण की जानकारी दूंगा। तब तक जय जिनेंद्र।